अभी सुबह के दस पज़ रहे हैं अकेले बैठा था सुचा के वीडियो बना वी अभी नहीं पता ये वीडियो यूटूब पर अप्लोड करूंगा भी या नहीं तेरह जुन को हम पतना आते हैं पतना कॉलेज में एडिविशन लेने के लिए अधर मतलब पूरा उप्सारा था कि नए जगह पर जाएंगे पतना विहार की राजधानी सुचकर खुस होते थे पतना कॉलेज में डिविशन हो गया तेरह को हैं हम वापस अपने घर चलेगा फिर दो जुलाई को हम पतना वापस आ जाते हैं रूम फ्लैट है लिये हुए यहाँ पर वहीं पर अधर दो जुन के दो जुलाई के बार मतलब लग रहा था कि पता नहीं कहां आ गये हैं और जान सहर, लोग नए-ने-लोग ना किसी के लिए जन्नत उसा घर ही होता है क्योंकि हम पढ़ने के लिए कॉम्प्टिशन की त्यारी करने के लिए घर से मीलों दूर आते हैं ताकि हम अपना घर बना सके परिबार को सपोर्ट कर सके और भाई नए जगह पर आकर पता चलता है कि इतने लोगों के बीच में भी हकेला पन लगता है हम पटना आते हैं दो जुलाई को आज है पांच जुलाई आज ही मन करता है कि सब कुछ छोड़कर घर चले जाए पर जावी नहीं सकते हैं मैं अब आप बरी उमीद के साथ पटना छोड़के गाए कि बेटा पढ़ेगा कुछ वरा करेगा चुप रह जाते हैं क्या कर सकते हैं हम लड़के हैं साहब घर बनाने के लिए घर छोड़कर मिलो दूर आना पड़ता है हमें मैं आपको बताता हूं जब दो जूलाई को हम पटना आगा हैं तीन जूलाई को हम अपने कॉलेज गया थे एक तरस उत्सा था कि यहाँ भाई कॉलेज देखेंगे अपना पहला बार कॉलेज गएं कॉलेज के अंतर इंटरी लेते हैं इंटरी लेने के बाद जैसे हैं अपने डिपार्टमेंट के साइड जा रहे थें उसी टाइम पीछे से मार करने का आवाज आता है लाठी चल रह रहा है रोड चल रहा है हीटा चल रहा है बीज में पुलीस वाला भी है एक तरह से तीनों एक दूसरे को मार रहा है कि आई सोचो पहला दिन कॉलेज का कोई बच्चा जाए उसके सामने मार पिठ होने लगे कि हम तो पूरा हिल गए अंदर से बोले कि बयाई कोलेज अम नहीं याना है कोवज वापर फ़ें सबसे पहले मम्मी को काल ले ओना तो मम्मी पप्पा को बताती है हमको लगा पप्पा भूला लें घर पर पप्पा बोलते हमको कि इतना से ड़ जाएगा तो आगे अभी बहुत कुछ देखना कैसे देखेगा कैसे चलेगा हम भी चूप ढगाएं बोले कि उनका भी बात सही है चार साला गेज्वेशन है पहले दि जाएंगी सब देखकर तो काम तो नहीं चलेगा है